Hello friends, how have you been? कैसे हो दोस्तों? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है देखिए Night Driving. Night Driving जो है बहुत ही हार्ड होती है, आसान कर देना चाहिए हमें। जब भी नाइट में ड्राइविंग करते हो तो हमें ये अवश्य ध्यान रखना चाहिए, वह बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए। अगर बिगिनर हो तो आप नई नई ड्राइविंग सीख रहे हो और थोड़ी बहुत चलाना भी जानते हो तो आप आपको नाइट में ड्राइविंग करनी पड़ सकती है। तो क्या कर रही है बेसिकली, पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपना फ्यूल चेक करिए और सेकंड थिंग आपका जो फ्रंट का ग्लास है वो ग्लास अच्छी तरीके से क्लीन करिएगा, कोई दाग धब्बा ना हो। और इसकी पूरी जानकारी होनी चाहिए कि कुछ आपको आ, कुछ होगा, क्योंकि जो ग्लास अगर क्लीन रहता है, आप बिगिनर हो, नई ड्राइविंग नई नई सीखी हो तो आप कंफ्यूज हो जाते हो। आ, आगे से गाड़ी आते रहती है तो क्या होता है, उसका लाइटिंग का फोकस जो है डायरेक्ट आपकी आंखों पर पड़ सकता है और वो धब्बे, छोटा सा धब्बे की वजह से आपको थोड़ी सी परेशानी महसूस होती होती है। इसके लिए ग्लास का क्लीन रहना बहुत ही ज़रूरी है नाइट में ड्राइविंग करते समय। तो हम क्या करेंगे, आज पूरी तरीके से देखेंगे लाइव प्रूफ के साथ और चला के इसका ट्रायल भी करेंगे। हम नाइट में गाड़ी चलाते समय क्या-क्या परेशानी, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, तो हमें ये ध्यान में रखना चाहिए और देखना चाहिए कि पहले ब्रेक ठीक से काम कर रहा है, क्लच, एक्सेलेटर पहले चेक करिएगा। आप गाड़ी स्टार्ट करके एक हाफ किलोमीटर ऐसा चला के देख लीजिएगा, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही। क्योंकि अग-, अगर आप हाईवे पर नाइट में ड्राइविंग चलाते समय ऐसे ही कुछ प्रॉब्लम होगा, गाड़ी में निकल गए तो वहाँ पर कोई नहीं मिलेगा आपको, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है आपके लिए, क्योंकि कोई शॉप वगैरह कुछ कोई भी नहीं मिलता है रात में, नाइट के समय में। थोड़ा अलर्ट होके ड्राइविंग करिएगा। और आप Night Driving के बारे में और स्टीयरिंग को जो है अच्छे तरीके से पकड़ना चाहिए और सीट बेल्ट ज़रूर लगाना चाहिए दोस्तों। मिरर का जो राइट साइड का मिरर होता है, लेफ्ट साइड का मिरर होता है और जो आपके सेंटर मिरर होता है, तीनों मिरर का इस्तेमाल करिएगा। जो है और आपको अगर थोड़ी सी भी नींद वगैरह कुछ आ रही हो तो आप क्या करिएगा, गाड़ी किसी सेफ़ जगह पर ला, लगा से सो जाइएगा। Night Driving अगर आपको नहीं इंटरेस्ट हो तो चलाइएगा, वरना नहीं चलाइएगा, क्योंकि रिस्क बहुत होता है नाइट में, थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं। और कहीं पर भी अगर कोई पाँच मिनट के लिए पानी वानी पीना हो, रोकनी हो साइज में, तो गाड़ी वाइट जो लाइन होती है, वाइट सॉलिड लाइन के बाजू में उस तरफ पूरी कर दीजिए गाड़ी, और फोर ब्लिंकर्स यानी कि फोर इंडिकेटर वो लगा के लगा दीजिएगा, ताकि आने वाले गाड़ी को इंडिकेशन मिल जाए कि कहीं गाड़ी खड़ी है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं वीडियो पर। अगर दोस्तों मेरे चैनल पर नए हो तो कृपया लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और सपोर्ट करिएगा, क्योंकि मुझे बहुत आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। बहुत ही अच्छी अच्छी कंटेंट लाऊंगा, बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगा आपके लिए और बहुत ही मज़ा आने वाला है दोस्तों। चलो Night Driving चलते हैं।
देखिए दोस्तों ये गियर है, इसको अब मैं गियर लगाऊंगा और Night Driving के आ, करते हैं चलते हैं। देखिए क्लच मैंने दबा दिया है, देखिए फर्स्ट गियर डाल रहा हूँ मैं, फर्स्ट गियर डाल लिया है। ये मैंने गाड़ी मूव कर ली है, अभी चल रहा हूँ मैं। ये देखिए मूव करने के बाद इमीडिएटली सेकंड गियर की तरफ जा रहा हूँ मैं, सेकंड गियर डाल रहा हूँ। ये देखिएगा, देखिए प्रॉपरली ये सेकंड गियर डाल लिया मैंने, चल लिया, रोड पे चल रहा हूँ। देखिए रोड पर आ गया हूँ मैं। देखिए कैसी ड्राइविंग हो रही है, देखिए हाईवे पर चल रहा हूँ मैं। देखिए थर्ड गियर मेरा लग चुका है, हो गया है, थर्ड गियर डाल दिया है मैंने। देखिए ये देखिए, देखिए Night Driving जो होती है बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि जब आपको आदत हो जाएगी, अभी नए नए हो तो थोड़ी सी दिक्कत हो, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि अभी हाईवे पे जो है लाइटिंग रहती है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन सिंगल वे में बहुत प्रॉब्लम आ सकती है आपको। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मिरर को देखिएगा। अगर मिरर को आप देख रहे हो तो देखिए मिरर के बीच, सेंटर के मिरर के बीच के नीचे वाली जो क्लिप होती है उसको डाउन कर दीजिएगा, सेट कर दीजिएगा, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए मैंने फाइनली हम देखिए कैसे जा रहे हैं। ये देखिए एक ही लाइन पे चलना है हमें। उस तरफ से अगर रोड बड़ी हो तो प्रॉब्लम नहीं हो सकती है, क्योंकि आसाम में से कोई गाड़ी आ नहीं रही होती है, तो हमें बेसिकली बहुत ही इजी होता है। नॉर्मल डे में कैसा ड्राइव करते हैं वैसे ही होता है, लेकिन थोड़ा अलर्ट हमें रहना चाहिए, क्योंकि जो लाइट की वजह से स्पीड ब्रेकर होगा, नहीं तो कुछ सामने कुछ सडनली दिख नहीं जाता है, तो थोड़ा सा अलर्ट होके ड्राइविंग करिएगा और थोड़ा सा धीमी रखिएगा रफ्तार को। स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं चलानी चाहिए बिगिनर्स को। नए नए ड्राइविंग जो सीख रहे हो तो थोड़ी सी, जब तक हमें परफेक्ट ड्राइविंग नहीं आ जाती तब तक हमें क्या करना होगा, स्लोली ही ड्राइव करना होगा, क्योंकि जब तक आप हम लोग स्लोली, जितना स्लोली ड्राइविंग सीख सकते हैं ना, उतना फास्ट में नहीं सीख सकते, क्योंकि इसमें पता चल जाता है। आप स्लोली ड्राइविंग करोगे तो आपको मोमेंट पता चल जाता है, कहाँ ब्रेक करना पता चल जाता है, कैसे ज़्यादातर अलर्ट हो जाते हो ड्राइविंग में, स्किल आ जाती है और बहुत ही नॉलेज मिलता है इससे। क्योंकि देखिए मैंने सिटी में एंटर किया हूँ, सिटी में सिटी में आ गया हूँ मैं। देखिए बसेस आती है सिटी में जो रहता है, ऑटो की ट्रैफिक रहती है और बाइक की। अक्सर ऑटो वाले जो होते हैं ओवरटेक करके सामने से रोक देते हैं, तो आप स्पीड में रहोगे तो मुश्किल हो जाएगा, बहुत बहुत ही खतरनाक हो सकता है, क्योंकि ऑटो वाले पीछे देखते नहीं हैं, सडनली ब्रेक मार देते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें अलर्ट रहना चाहिए, दूसरों पर ब्लेम डालना नहीं चाहिए। हम देख के अगर ड्राइविंग कर रहे हो तो सीख जाओगे, स्लोली स्लोली सीख जाओगे। आज मैंने गाड़ी सीखी, मुझे आज ही परफेक्ट आनी चाहिए, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा वक्त देना पड़ेगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। ड्राइविंग जो है इतनी आसान आसान नहीं होती है, इसके लिए प्रैक्टिस करना ज़रूरी होता है। प्रैक्टिस डेली करोगे तो कोई मुश्किल नहीं है दोस्तों, लेकिन अब डरिए मत, डरने का नहीं, घबराइए मत, बिंदास होके चलाइए, लेकिन अलर्ट रहिए, थोड़ा सा कंट्रोल में रखिए गाड़ी और मिरर का ज़्यादा यूज़ करिएगा। और Night Driving करते समय मिरर जो है क्लीन रखिएगा, आगे का फ्रंट वाला ग्लास भी क्लीन रखिएगा। देखो मैंने लेफ़्ट साइड जाना है, मुझे फाइव हंड्रेड मीटर से ही मैंने इंडिकेटर डाल दिया हूँ। अभी मुझे लेफ़्ट जाना है तो मैं क्या करूँगा, लेफ़्ट जाने के लिए इंडिकेटर तो मैंने दे दिया है।
अभी यहाँ पर थोड़ा रोड क्लोज हो गई है तो मैंने इंडिकेटर निकाल दिया है। अब मैं सीधा चलूँगा, थोड़ा आगे जाके फिर से लेफ़्ट लूँगा क्योंकि कुछ कभी कभार क्या होता है लेफ़्ट में हमें जाना होता है तो वहाँ पर कुछ फंक्शन या कुछ प्रॉब्लम होता है, रोड कंस्ट्रक्शन का वर्क चल रहा होता है, कुछ कुछ ना कुछ होता है तो हमें वो जो है स्ट्रीट अवॉइड करनी पड़ सकती है। तो हमें इंडिकेटर डाल देना चाहिए क्योंकि जो लेफ़्ट साइड आ रहे हो तो वो अलर्ट हो जाते हैं कि हमें लेफ़्ट जाना है। तो चलिए दोस्तों आगे हम जा चलते हैं। देखिए कैसे जा रहा हूँ, देखिए गेयर थोड़ा सा डाउन कर दिया है, थोड़ी सी डाउन कर दी है गाड़ी। तो देखिए क्योंकि यहाँ पर मुझे सिग्नल आ गया है, सिग्नल आने के बाद न्यूट्रल कर दिया हूँ। अभी न्यूट्रल करने के बाद मैंने हाँ फिर से फर्स्ट गियर लगा दिया है। अभी जो है चल रहा हूँ मैं। देखिए एक लाइन में चलिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी। एक लाइन में लाइन को बदलना नहीं चाहिए। अगर लाइन आपको कुछ इमरजेंसी में बदलना ही है, किसी को ओवरटेक करना है, नहीं तो कुछ सामने गाड़ी रुकी हुई है, कुछ प्रॉब्लम में हो तो हमें राइट साइड से इंडिकेटर देके राइट में इंडिकेटर देना चाहिए और राइट साइड से हमें ओवरटेक करना चाहिए। जब तक हम सीधे सीधे जा रहे हैं, अगर प्रॉब्लम हो तो लाइन चेंज करिएगा, वरना नहीं करिएगा, एक ही लाइन में चलते रहिएगा। क्योंकि जब एक में एक ही लाइन में हम चलेंगे तो कोई परेशानी नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे, तो हमें हम आसानी से चल सकते हैं, हम आसानी से। देखिए फिफ्थ गियर लग चुका है मेरा, फिफ्थ गियर क्योंकि टॉप लग चुका है, कोई नहीं है, खाली रोड है तो टॉप लगा सकता हूँ मैं। नाइट में थोड़ी सी ट्रैफिक भी कम रहती है और हम थोड़ा सा चला सकते हैं। फिफ्थ गियर मतलब फोर्टी के फोर्टी के स्पीड में चला सकते हैं, डे में ऐसा नहीं होता है। तो देखिए दोस्तों अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ से लेफ़्ट ले लूँगा। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मुझे लेफ़्ट जाना था आगे से पहले, तो वहाँ पर रोड का कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था तो प्रॉब्लम हो गई थी, तो मैं थोड़ा आगे से मैं लेफ़्ट जाने वाला हूँ। मैं अभी थोड़ा आ, करीब आने के बाद 500 मीटर से मैं इंडिकेटर जो है डाल दूंगा। तो देखिए दोस्तों ये आ, ये देखिए सामने आ गया है, 500 दूर से है। ये देखिए इंडिकेटर मैंने डाल दिया हूँ। अभी देखिए मैं लेफ़्ट टर्न लेने वाला हूँ। लेफ़्ट टर्न लेके लेफ़्ट टर्न ले लिया है मैंने। देखिए मैं आराम से जा सकता हूँ मैं।
देखिए, और दूसरा लेफ़्ट आ गया मुझे, और एक लेफ़्ट लेने का है, और एक लेफ़्ट मैं यहाँ से ले रहा हूँ। देखिए, स्ट्रीट में जाने वाला हूँ मैं, अब मेन रोड से स्ट्रीट में जाने वाला हूँ। लेफ़्ट मैंने ले लिया है। देखिए, वो देखिए स्ट्रीट में आ गया हूँ। सामने से गाड़ी आई तो मैंने थोड़ी रुका दी क्योंकि एक ही गाड़ी क्रॉस होती है। तो देखिए दोस्तों, अगर हमें सामने से गाड़ी अगर कोई आ रही हो तो देखिए इंडिकेटर रॉड जो होती है उसको पकड़ के, देखिए मैं कैसा उठा रहा हूँ, देखिए उसको पकड़ के उठा देना चाहिए।
ये देखिए ये देखिए मेरा हाथ, अगर आपकी गाड़ी एक ही गाड़ी क्रॉस करती हो, आगे से गाड़ी अगर उसको रोकना है तो हमें क्या करना, देखिए मेरा हाथ देखिए कहाँ पर है, स्टीयरिंग पर है, देखिए इसको ऐसा कर देना चाहिए।
यहाँ पर जो है लाइट आएगा आपको, आगे वाले आगे वाले गाड़ी चलाने ड्राइवर को पता चल जाएगा कि हाँ हमें रोकने के लिए कह रहा है, तो वो उधर ही रुक जाएगा, हम आराम से जा सकते हैं।
देखिए लाइट ऑन ऑफ हो गया। ये देखिए रॉड को पकड़ना चाहिए। देखिए लाइट की जो इंडिकेटर रॉड होती है उसको ऊपर से ऐसा पकड़ के छोड़ दिए, लाइट ऑन होके ऑफ हो जाएगी तो अगला आदमी समझ जाएगा कि हाँ मुझे रोकना है, कुछ तो प्रॉब्लम है, एक ही गाड़ी जा रही है।
ये देखिए यहाँ पर लाइट आ गया, देखिए लाइट, इसको उठा के पकड़ने के बाद उसको पता चल जाता है कि हाँ एक ही गाड़ी क्रॉस हो रही है। आपको ये इशारा क्या कहता है, आगे वाले गाड़ी को रोकने के लिए इशारा कहता है।
तो यही है दोस्तों गाड़ी को रोकने का मतलब।
तो देखिए दोस्तों कितना आसान है, कितना इजी है, बहुत ही आ, कमाल की ड्राइविंग रही आज की। देखिए मैंने अभी साइड में ले रहा हूँ, ये हो गया आज का Night Driving का सेशन। दोस्तों अगर किसी भी टॉपिक पर आपको गाड़ी चलाने के बारे में कुछ भी टॉपिक चाहिए हो तो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा, बताइएगा, पूछिएगा और वीडियो कैसी रही बोलिएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को। बहुत बहुत टॉपिक आने वाली है, बहुत बहुत अच्छे अच्छी कंटेंट आपके लिए लाऊंगा, बहुत ही कमाल की ड्राइविंग सिखाऊंगा। बहुत सारे भाइयों को मैंने गाड़ी अभी तक सिखा दी है, 19 इयर्स के एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ मैं। बहुत ही मज़ा आने वाला है अभी अभी, क्योंकि हम बहुत सारी आ, आ, एक्स, आ, बहुत सारी एंटरटेनमेंट भी होने वाली है, बहुत सारी हंसते हंसते सीख जाएंगे हम। कोई स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं, कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, आप आराम से सीख सकते हो, इजी सीख सकते हो। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, मिलते हैं नेक्स्ट।